बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dear students, आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रहा है क्योंकि आज हम एक Chemistry का फैक्ट पढ़ेंगे, ठीक है। Chemistry के एक ऑर्गेनिक compound का फैक्ट पढ़ेंगे, कहाँ पर vegetables में, fruits में, ठीक है जी, और उसके अलावा हम देखेंगे फूलों में उसका जो इफ़ेक्ट देखेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम उस ऑर्गेनिक compound को खाते भी हैं, ठीक है जी, उसको हम डाइटरी जो है वो एज ए कॉन्स्टिट्यूएंट जो है वो इस्तेमाल करते हैं, डाइटरी कॉन्स्टिट्यूएंट के तौर पे हम इस्तेमाल भी करते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा हम देखेंगे क्यों जो है फलों के रंग जो है वो डिफरेंट होते हैं, फूलों के रंग जो है वो डिफरेंट होते हैं, ठीक है, सब्जियों के रंग क्यों डिफरेंट होते हैं, ठीक है, ब्लू blueberries जो हैं वो ब्लू क्यों होती हैं, why the redberries are red, तो ये भी हम देखेंगे। तो आज का जो टॉपिक है, I hope so कि आपको जो है समझ आ ही गया होगा कि आज हम देखेंगे क्यों फूलों के, फलों के और vegetables के जो है वो कलर डिफरेंट होते हैं, ठीक है जी। तो आज का जो टॉपिक है वो ये है हमारे पास, why blueberries are blue and redberries are red, कि जो blueberries हैं वो ब्लू क्यों होती हैं and redberries and are red, वो red क्यों होती हैं, ठीक है जी, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले, ठीक है, इस वीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले, अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल the Alpha Kmist अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि फ्यूचर में इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो स्टूडेंट्स, आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे introduction to anthocyanin, behavior of anthocyanin in acidic and basic solution, reason for anthocyanin color absorbance and कुछ जो है वो पॉइंट्स हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो let's start our topic, introduction to anthocyanin. A class of highly conjugated compounds called anthocyanin. कि anthocyanin क्या है कि एक highly conjugated compounds की क्लास है, ठीक है जी, which is responsible for the red, purple and blue color of many flowers, fruit and vegetables, जो कि रिस्पॉन्सिबल है, जो कि ज़िम्मेदार है फूलों में, फलों में और इसी तरह से सब्जियों में red, purple और ब्लू कलर के जो है शो करने में। तो फल फूलों में हम देखते हैं, फ्लावर्स में हमारे पास फर्स्ट है poppies. पोपी flower आप देखें ये जो है रेडिश है, ठीक है, red कलर का है।
इस तरह से peonies है, ये आपके पास जो है पिंकिश है, ठीक है जी। इस तरह से cornflowers जो देखें तो आपके पास ये ब्लू कलर में है। कुछ fruits की बात करते हैं जिसमें हमारे पास जो है फर्स्ट कॉर्न बेरीज़ हैं, कॉर्न बेरीज़ आपके पास जो है red होती हैं, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट जो है हमारे पास rhubarb हैं, ठीक है जी। Rhubarb ये एक जो है वो fruit है, ठीक है, लाइक ये पालक पालक की तरह नज़र आता है लेकिन वो नहीं है, ठीक है, लेकिन ये fruit है जो कि रेडिश भी है एंड ग्रीन भी है, ठीक है। एंड strawberries जो हैं वो आपके पास जो है इनका जो है पत्तों का रंग देखें तो वो क्या है, ग्रीन है। इस तरह से स्ट्रॉबेरी जो है वो रेडिश होती हैं, ठीक है जी। Blueberries the red skin of flowers, ठीक है, and red skin of apples, जो इसकी जो एप्पल की स्किन है वो रेडिश क्यों होती है, ठीक है जी। इसी तरह से the purple skin of grapes के स्किन की जो है वो grapes की स्किन purple क्यों होती। और vegetables लाइक beets, beets जो हैं वो red कलर के होते हैं, ठीक है जी। इस तरह से radishes आपके सामने हैं, ठीक है, ये भी red कलर की होती हैं, ठीक है, एंड red cabbages. तो ये ये सभी जो है ये red क्यों होते हैं, ठीक है जी, क्यों blue क्यों है, purple क्यों है, ठीक है। इसके पीछे सब सिर्फ एक ही compound है, वो क्या है, वो anthocyanin है। Anthocyanin का compound आपके सामने शो किया गया है, ठीक है जी। ये anthocyanin जो है वो एक एरोमेटिक compound है। एरोमेटिक compound वो compound होते हैं जिनमें बेंजीन रिंग पाया जाता हो। ये देखें, ये वाला जो रिंग है ये एक बेंजीन रिंग है, इसी तरह से ये वाला एक रिंग है, ये एक बेंजीन रिंग है। तो इसमें क्योंकि बेंजीन रिंग पाया जाता है तो इसलिए ये एक एरोमेटिक compound है, ठीक है जी। उसके बाद ये एक conjugated system भी है। यहाँ पर तो ये पूरा सिस्टम जो है वो कंजुगेट में नहीं है, ठीक है, लेकिन जब ये हाइड्रोक्सिल अगर यहाँ से रिमूव हो जाए तो ये वाला रिंग जो rest of the molecule ring है इसके साथ जो है conjugation में आ सकता है, ठीक है। तो ये है हमारे पास monocyclic फ्रेगमेंट और ये जो है इसका मेन पार्ट इस molecule का जिसको हमने anthocyanin कहा है, ठीक है। और एक हमने वर्ड बोला conjugated सिस्टम, ठीक है। Conjugated सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें double single double single bond alternatively जो है ये आ रहे होते हैं, ठीक है, तो इसको हम conjugated सिस्टम कहते हैं, ठीक है जी। तो नेक्स्ट हम बढ़ते हैं behaviour of anthocyanin in acid and basic solution. अब हम देखेंगे anthocyanin का बिहेवियर, वो कैसे रिएक्ट करता है एसिड के साथ एंड बेस के साथ। Let's start. In a neutral और basic solution the monocyclic fragment is not conjugated with the rest of the molecule. In a neutral, neutral solution कौन से होते हैं जिनकी पीएच सेवन होती है, जिनकी पीएच सेवन होती है, ठीक है ना, इससे कम ना इससे ज़्यादा, तो हम उनको neutral solution कहते हैं। और बेसिक solution, कि बेसिक solution वो होता है जिनकी पीएच सेवन से ज़्यादा होती है, फोर्टीन तक eight, nine, ten, eleven, twelve and fourteen. ये जो पीएच के जो है सोल्यूशन होते हैं इनको हम बेसिक सोल्यूशन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कहा क्या जा रहा है कि neutral और बेसिक सोल्यूशन में जो anthocyanin का जो monocyclic फ्रेगमेंट है, ये वाला monocyclic फ्रेगमेंट है, वो क्या करता है, वो conjugation में नहीं होता। किससे? Rest of the molecule, main molecule के पार्ट से जो है वो conjugation में नहीं होता। यहाँ पर देखें ये वाला जो डबल बॉन्ड है, ठीक है, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड, यहाँ पर फिर सिंगल बॉन्ड। अगर यहाँ पर सिंगल बॉन्ड है तो यहाँ पर डबल बॉन्ड होता तो ये conjugation में होना था, लेकिन क्योंकि यहाँ पर एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, तो ये conjugation में नहीं है, तो इसलिए क्या होगा, so the anthocyanin does not absorb visible light and is therefore a colourless compound. इस वजह से क्या है कि anthocyanin क्योंकि conjugation में नहीं है, ठीक है, ये पूरा molecule conjugation में ना होने की वजह से, ठीक है, क्या होगा कि ये colorless compound है, इसका रंग कुछ भी नहीं है, ठीक है, ये colorless है। यहाँ पर आपके सामने एक विजिबल स्पेक्ट्रम शो किया गया। ये हमने वो visible light की बात की थी। विजिबल स्पेक्ट्रम में हमारे पास सेवन कलर्स होते हैं, ठीक है जी, जिसमें येलो, ग्रीन एंड ब्लू जो है वो मेन कलर और इस तरह से red जो है वो मेन कलर्स पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, इन एन acidic environment, हमने जो है इसका बिहेवियर पढ़ रहे हैं, हमने neutral और बेसिक सोल्यूशन में देखा ये colorless है, लेकिन acidic environment में क्या है कि OH group which is hydroxyl group becomes protonated and water is eliminated. ये वाला जो OH है ये क्या हो जाता है, ये प्रोटोनेट हो जाता है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है acidic solution वो सोल्यूशन होते हैं जिनमें जिस जिसमें प्रोटॉन जो है H plus जो कैटाइन है कि जो है वो बहुतात होती है, ये ज़्यादा होते हैं, ठीक है, तो हम उनको acidic solutions कहते हैं, ठीक है। तो acidic solution में क्या होता है कि ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रोटोनेट हो जाता है, ठीक है, इसके पास एक और प्रोटॉन आ जाता है, ठीक है, तो जिसकी वजह से water का molecule यहाँ से H two O eliminate होता है, तो ये फिर कलर शो करना शुरू कर देता है। रिकॉल that, आपको पता होगा कि water is a weak base, कि water जो है वो एक weak base है and is a good leaving group, और वो एक गुड leaving group भी है कि वो molecule को छोड़ के यहाँ से जा भी सकती है, ठीक है। तो जो weak bases होती हैं, यहाँ पर एक और फैक्ट भी आपको पता चल चुका कि जो weak bases होती हैं वो गुड leaving group को होती हैं, ठीक है, जो स्ट्रॉन्ग बेसिस होती हैं वो गुड leaving group नहीं होती। ये जो हाइड्रोक्सिल का OH जो यहाँ पर हाइड्रोक्सिल लगा हुआ है ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, तो इसलिए यहाँ पर गुड leaving group नहीं है। इसको गुड लीविंग बनाने के लिए इसको प्रोटोनेट करना पड़ेगा, इसको weak base बनाना पड़ेगा, ठीक है जी। तो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम reason for anthocyanin colour absorbance. अब हम बात करते हैं कि वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से anthocyanin जो है वो कलर एब्जॉर्ब करता है, ठीक है जी। Loss of water result in the third ring becoming conjugated with the rest of the molecule, कि पानी का जो है निकल जाना रिंग से, ठीक है, और वो क्या करता है रेस्ट ऑफ the molecule को जो है वो conjugation में ले आता है, ठीक है।
यहाँ पर देखें आपके सामने एक पूरा रिएक्शन दिया गया है। हमने कहा था कि एसिडिक सोल्यूशन में क्या होता है कि monocyclic फ्रैगमेंट जो है वो conjugation में आ जाता है किसके साथ, रेस्ट ऑफ the molecule. तो फिर क्या होता है कि जब हम anthocyanin को acidic solution में डालते हैं, ठीक है, तो ये वाला जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है ये प्रोटोनेट हो जाता है। इसके प्रोटोनेट होने की वजह से क्या होता है कि ये आ, ऑक्सीजन के जो लॉन पेयर है ये अटैक करता है, ठीक है, इस कार्बन के ऊपर। इस कार्बन के ऊपर अटैक करने के बाद जो है ये क्योंकि गोल्ड leaving group होता है तो ये यहाँ से लीव कर जाता है, ठीक है, किस फॉर्म में, water के फॉर्म में। और यहाँ पर क्या होता है कि एक डबल बॉन्ड जनरेट हो जाता है और ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। तो anthocyanin जो है वो क्या बन जाता है, एक conjugated compound बन जाता है, ठीक है। यहाँ पर शुरू में देखें conjugation is disrupted, कि conjugation ना होने की वजह से ये क्या है कि एक colorless compound है, ठीक है। Conjugation is disrupted. Second step में भी क्या है कि अभी तक water का molecule लीव नहीं किया, तो ये क्या है कि अभी भी वो डिसरप्टेड है, कि वो अभी भी colorless है, ठीक है, क्योंकि अभी भी ये conjugation नहीं हुई यहाँ पर। तो anthocyanin three rings are conjugated. तो जब ये तीन water का molecule यहाँ, ये water का molecule जब यहाँ से लीव कर जाता है तो anthocyanin का जो तीन रिंग्स हैं, ठीक है, ये तीनों रिंग क्या करते हैं, ये conjugation में आ जाते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से ये blue, red and purple colour जो है शो करता है। Conjugation में कैसे है ये देखें, ये वाला डबल बॉन्ड है, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड है, ठीक है, यहाँ पर सिंगल बॉन्ड, यहाँ पर double bond, single bond, double bond. तो हमने कहा था कि conjugation सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें double, single and double bond होते हैं, ठीक है जी। तो नेक्स्ट हम देखते हैं conjugation का जो effect. Keep in mind the effect of conjugation. Conjugation का एक बहुत बड़ा रोल है यहाँ पर कि हम जब देखते हैं कि ये anthocyanin जो है वो colorless compound से क्या हुआ कि वो डिफरेंट कलर शो करना शुरू कर गया, जिसमें हमारे पास red, blue and purple colour आए। As a result of the increase in the conjugation, conjugation के जो है वो बढ़ जाने की वजह से the anthocyanin absorb visible light. Anthocyanin क्या करना शुरू कर जाता है, visible light को एब्जॉर्ब करना शुरू कर जाता है with wavelength between 480 and 550 nanometer, ठीक है जी। क्या करता है कि anthocyanin फिर कलर एब्जॉर्ब करता है कहाँ से, विजिबल रीजन से। आपको हमने जो है विजिबल स्पेक्ट्रम दिखाया, तो उस स्पेक्ट्रम से फोर चार सौ अस्सी से पाँच सौ पाँच सौ पचास के दरमियान में ये जो है वो कुछ wavelength को अब्जॉर्ब करता है, जिसकी वजह से ये हमें कलरफुल दिखाई देता है। The exact wavelength of light absorb depend on the substituent on the anthocyanin. तो आपने देखा कि anthocyanin के ऊपर दो आर ग्रुप लगे हुए थे, एक आर एंड एक are not. तो are not और आर के जो है ऊपर डिपेंड करता है कि anthocyanin कौन सा कलर शो करेगा। Are and are not जो है ये सब्स्टिट्यूएंट हैं anthocyanin के ऊपर, ठीक है जी, जो आपके पास मोनो फ्रैगमेंट जो है वो एक रिंग था, ठीक है। तो आर जो है यहाँ पर हाइड्रोजन हो सकता है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप हो सकता है जिसको हम OH ग्रुप भी कहते हैं, ठीक है। इस तरह से मेथॉक्सी ग्रुप हो सकता है, सी एच थ्री ओ हो सकता है, ठीक है। तो इसके ऊपर डिपेंड होता है कि ये सब्सटीट्यूएंट्स के ऊपर डिपेंड होता है कि anthocyanin वो कौन सा कलर जो है वो शो करेगा। Thus the flower, fruits or vegetable appears red, purple and blue depending on what R and R not group are attached. तो ये हमने बात की कि जो है flu flower, fruits and vegetable जो है वो red, purple और ब्लू होंगी आर और आर नॉट की बेसिस के ऊपर। Effect of pH on berries juice. अब हम देखते हैं कि प्रैक्टिकल जो है अब हम एग्जांपल देख लेते हैं कि पीएच जो है, ठीक है जी, एसिडिक या बेसिक सोल्यूशन का हमने तो हम पीछे देखा है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि पीएच का इफेक्ट जो है वो बेरीज जूस पे क्या होता है। You can see this colour change if you alter the pH of cranberries. अगर आप क्या करें, कॉर्नबेरीज जूस को लें, ठीक है, और उसकी जो है वो पीएच को चेंज कर दें, ठीक है। कैसे चेंज कर दें कि आप उसकी जो है वो पीएच को या तो एसिडिक कर दें या उसको बेसिक कर दें, ठीक है जी। तो वो क्या होगा कि उसका कलर जो है वो डिफरेंट हो जाएगा, red से जो है वो ब्लू में चला जाएगा या purple में चला जाएगा, डिपेंडिंग ऑन कि आपने उसमें कितना बेस या कितना आपने एसिड डाला हुआ है, ठीक है जी। तो आज का टॉपिक यहाँ तक था। तो I hope so कि आपको आज का टॉपिक जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग भी था, तो आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आई, ठीक है, तो आप हमें जो है कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आप जो है कुछ इंटरेस्टिंग जो है फैक्ट्स या कुछ इंटरेस्टिंग जो है वीडियोस देखना चाहते हैं Chemistry में, Organic Chemistry में, तो आप हमें जो है वो कमेंट करें कि और हम आपको वो वीडियोस ज़रूर दिखाएंगे, उस टॉपिक को ज़रूर डिस्कस करेंगे। तो thanks for watching, please subscribe and hit the bell to support us because it's totally free. Thank you.